नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Jyotish Secrets. मीन राशि वालों, अगस्त 2021 आपके जीवन में क्या कुछ बड़ा बदलाव लेकर आ रहा है, आइए जानते हैं विस्तार से। मीन वालों, चलिए शुरुआत करते हैं आपके करियर से। तो करियर के दृष्टिकोण से अगर हम कहें तो मिला जुला हुआ वक्त है। वैसे तो इसमें विदेश से लाभ, विदेश यात्रा या विदेशी काम से लाभ, विदेशी वस्तुओं से लाभ ये होने वाला है। और मंगल आपके छठे घर में है, तो ऐसे में क्या होगा ना, अगर आप जॉब करते हैं तो आपके लिए बहुत अच्छा है। कार्यस्थल पर आपकी मान प्रतिष्ठा बढ़ेगी और कार्य का विस्तार होगा। हालांकि जैसे ही सूर्य का राशि परिवर्तन होगा तब यहाँ पर आपके छठे भाव में गोचर करेंगे, तब क्या होगा ना, सरकारी क्षेत्र में लाभ होगा, नौकरी की प्राप्ति होने के योग बढ़ेंगे, सरकार से संबंधित कोई कार्य अटका हुआ है वो पूरा होगा। और बुध का चूंकि राशि परिवर्तन हो रहा है तो ऐसे में क्या होगा, 9 अगस्त के बाद काम में छोटी मोटी बाधाएं हैं, लेकिन जैसे ही 26 अगस्त को बुध आपके विवाह भाव में आएंगे तब एक बार फिर से आपका जो व्यवसाय है वो चल पड़ेगा। धन की बात करते हैं तो बहुत ही खूबसूरत वक्त है, क्योंकि इसमें सूर्य बुध दोनों एक साथ एकादश भाव को देख रहे हैं, तो यकीनन ये इनकम बढ़ाने वाला वक्त है। और आपके जो ग्रहों के सेनापति मंगल हैं वो भी लाभ के योग बना रहे हैं, तो धन आने के जो नियमित स्रोत हैं ना वो और भी अधिक मजबूत होंगे। जो लोग जॉब करते हैं उनकी भी तरक्की होगी, जो व्यापारी हैं काम का विस्तार होगा, कोई बढ़िया डील होगा, कोई बड़ी ऑर्डर मिल सकती है। वैसे तो बुध का जैसे ही आपके सप्तम भाव में जाएंगे तो पार्टनरशिप में काम करने वाले लोगों के लिए बहुत अच्छा रहेगा, क्योंकि यहाँ पर आपका धन आने के मार्ग खुलेंगे और बैंक बैलेंस भी बढ़ाएगा। स्वास्थ्य की बात करें तो अगस्त का महीना बहुत अच्छा नहीं है, क्योंकि देवगुरु बृहस्पति द्वादश भाव में है, जो खर्चे भी कराएंगे, हानि भी कराएंगे और थोड़ी सी बीमारियों में परेशान यानी आपको बीमारियों से ग्रसित करेंगे। इसके साथ ही शत्रु विरोधी बढ़े हुए हैं, कर्जों की परेशानी आ सकती है, तो मंगल देव भी ऋण चोट कर्जे के भाव में बैठे हुए हैं शुक्र के साथ, तो यहाँ पर ब्लड की परेशानी या स्किन की परेशानी आपको परेशान करेगी। एलर्जी वगैरह की समस्या, वैसे भी बारिश का मौसम है तो लापरवाही ना करें, समय पर इलाज कराएं। रिश्तों की बात करते हैं, लव लाइफ के लिए थोड़ा सा उतार चढ़ाव है, क्योंकि शुरुआत तो बहुत अच्छा है, एक दूसरे के प्रति प्रेम बढ़ेगा, एक दूसरे के साथ समय बिताने का अवसर मिलेंगे और रिश्तों में थोड़ा सा ईमानदारी जरूरी है। और यहाँ पर देखिए, इसके बाद थोड़ा सा जैसे कि जैसे ही यहाँ पर सूर्य का राशि परिवर्तन होगा तब थोड़ी बहुत गलतफहमी या रिश्तों में गर्मी दिखेगी, तो ऐसे में थोड़े से आपको बचना होगा। लेकिन अगर हम वैवाहिक जीवन की बात करें तो बढ़िया है, क्योंकि जीवन साथी को उनके कार्य क्षेत्र में लाभ होगा और दाम्पत्य जीवन सुख में थोड़ा सा खलल हालांकि डाल रहा है, क्योंकि बुध का छठे भाव में रहने से पति पत्नी में विवाद है, बेवजह की दूरियां हैं।
तो यहाँ पर इन चीज़ों को आपको संभालना होगा। पारिवारिक जीवन में थोड़ा बहुत उतार चढ़ाव है, क्योंकि आपके जो परिवार का पूरा सुख आपको मिलेगा और साथ ही इस समय देवगुरु बृहस्पति की दृष्टि है तो ऐसे में घर में संतुलन बना रहेगा। कुंडली में दूसरे भाव के स्वामी मंगल छठे भाव में बैठे हैं तो संपत्ति प्रॉपर्टी को लेकर भाई बहनों में विवाद हो सकता है और मंगल और बुध जब एक साथ हो जाएंगे तब नकारात्मक प्रभाव थोड़ा है, तो ध्यान दीजिएगा, धैर्य से काम लें, वाणी पर थोड़ा सा काम करें। ज़्यादा क्या करेंगे उपाय, देखिए एक तो आप रोज़ हल्दी या केसर का तिलक अपने माथे पर लगाएं और सूर्य को जल अर्पित करें, राहत मिलेगी। फिलहाल विदा लेंगे। हर हर महादेव, धन्यवाद।